पेरिस ओलंपिक में भारतीय hockey टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए कांस्य पदक जीता था। वहीं जीत के बाद hockey प्लेयर pr sreejesh ने खेल से संन्यास भी ले लिया। इस बीच आज pr sreejesh बिहार की राजधानी पटना पहुंचे। यहां Bharat 24 से उन्होंने कई मामलों पर खास बातचीत की है। देखिए।
indian hockey के वॉल कहे जाने वाले pr sreejesh आज पटना में हैं और सीधे इनसे बात करते हैं। सर, आज पटना आ रहे हैं, कैसा लगा आपको पहले बिहार आकर?
बहुत अच्छा लगा। मैं तो अभी एक्साइटेड हूँ, आज जाके इधर का प्लेयर्स लोगों से मिलना है। आज वो लोगों को सम्मानित कर रहे जा रहे हैं स्टेट गवर्नमेंट, तो बहुत अच्छा लग रहा है कि वो एक you know felicitation ceremony का पार्ट बनना है।
बिहार के hockey के प्लेयर्स से आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि बहुत प्लेयर्स ऐसे हैं जो आपको रोल मॉडल के तौर पे देखते हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे आप?
देख, सिर्फ एक ही चीज़ बोलना है कि ड्रीम बिग, आपको आगे ड्रीम देखना है, आपका सपना हमेशा ऊपर रखना है, ताकि आपका दिमाग में एक ही चीज़ रहना है कि ओलंपिक्स, मुझे ओलंपिक्स खेलना है और देश के लिए मेडल जीतना है, उसके लिए आपको काम करना चाहिए।
प्रधानमंत्री मोदी से आपकी बातचीत हुई थी, उन्होंने कई सवाल आपसे पूछे थे, बिहार को लेकर भी कई सवालें हुई थी, क्या कैसा लगा उस समय, वो क्षण कैसा था आपके लिए?
देख, पीएम से हमेशा मिलते हुए अच्छा लगता है, क्योंकि सर हमेशा मोटिवेट करता है और सर को मिलने से एक एनर्जी मिल जाता है। और ऐसे होना चाहिए सारा एक टाइम पे ना, जब हम लोग वापस मेडल जीत के या ओलंपिक्स से वापस आने के टाइम सर हमेशा हम लोग को घर में बुलाता है, I mean party arrange करता है। और हम लोग इस बार I mean August fifteen को फ्लैग होस्टिंग के लिए रेड फोर्ट रेड फोर्ट में भी लेके गया। तो मेरे हिसाब से that's a great honour है हमारे लिए, क्योंकि india का पीएम ही हम लोग के लिए फैसिलिटी।
खास करके आपसे कई सवाल उन्होंने पूछा था कि आपने रिटायरमेंट भी लिया था, उसको लेकर भी कई सवाल थी।
देख सर, मैं तो एक सीनियर प्लेयर हूँ, तो डेफिनेटली सर तो पहचानते हैं हमें। और सर ने भी यही क्वेश्चन किया था कि आप रिटायरमेंट क्यों लिया है, तो मुझे बताना था कि एक सबके लिए एक अच्छा टाइम होता है। मेरे, मेरे को लगा कि ये अच्छा टाइम है, इसलिए तो रिटायरमेंट ले लिया।
देखिए, pr sreejesh हमारे साथ थे, कई सवालों का जवाब दिया है। प्रधानमंत्री से भी इनकी मुलाकात हुई थी, प्रधानमंत्री ने कई सवाल पूछे थे। अपने सहयोगी मृत्युंजय के साथ अश्मित सिन्हा, भारत 24, पटना।